हेलो गाइज, वेलकम बैक तो अनदर वीडियो, बहुत ही दिन बाद हमने डॉक्टर इस्रार एहमद जीग की वीडियो पर रेक्शन कर रहे है और एंड आफ टाइम डेफिनेटली प्रेडिक्शन अबाउट लास्ट वर्ल्ड वोर, अभी फिलाल कुछ इसू चल रहा है रश अब लाइए बट प्रेडिक्शन अबाउट लास्ट वर्ल्ड वोर, एंड ओफ टाइम डॉक्टर इस्रार एहमद तो इनका यह वाली वीडियो और प्रेडिक्शन के ऊपर बहुत सारे कोमेंट्स आते हैं बहुत सारे रिक्वेस्ट आती हैं कि आप डॉक्टर इस्रार एह प्रेडिक्शन पर वीडियो बना किजी तो आज हम फिर से एक और बार इनकी एक और प्रेडिक्शन ले रहे हैं लास्ट वर्ड वोर जो धरती की लास्ट वर्ड वोर होगी दुनिया में लंग चिट जाएगी सब खतम हो जाएगे तो वह वाली प्रेडिक्शन तो फिलाल वीडियो को में स्टार्ट कर ले तो सुन लेते हैं इन्होंने क्या-क्या खास बताया है और पुराने वीडियो जिनके आप बहुत मसती अगर आपने नहीं देखिए तो चैनल पर अरड़ी है आप देख सकते हो फिलाल वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं लेकिन सेकेंड कर अरूद काइम हो जाए उस थ्रोन अफ डेविड पर आकर उतनेंगे हदरते मसीय लेसलाम और वहां से पूरी दुनिया पर हुकुमत करें तो गोया कि इनका तालुक जो है इनको कहते है क्रिस्टियन जाइनिस जानी यहूनियों के इस्राइली के जो सबसे बड़े जो तरफ के जग होगी इस्लाँ जबड़ेลों आलुन एसिलाम लिए पर हमला करने के लिए जो दुश्मन है इसाए जबड़ हो जाएंगे यजबड़ेलों लग और मुसल्मान उनका मुकाबला करने के लिए जमा हो जाएंगे अब इसमें तीन दिन के बारे में आता है कि जंग बड़ी खौफनाक होगी पहले दिन मुसल्मानों ने एक जमात होगी डेथ स्क्वेड जो ये तैकर लेगी कि हम वापस जिन्दा नहीं आएंगे या फता या मौत तमाम दिन जंग होगी शाम को जंग जो है फता और शिक्स में तब्दील नहीं हो सकेंगी बलके एक तरह का रात आगई तो जंग बंद हो जाएगी और वो जो डेथ स्क्वेड था वो खत्व हो जाएगी बसल्मान सब के सब शहीद हो जाएगी दूसरे दिन फिर आखा ही होगा फिर कुछ लोग जो है तै करेंगे एहद करेंगे और शर्ट लगा देंगे ये कि या मरेंगे या फता लेकिन फता हासिन नहीं होगी वो सब के सब जो हैं पौद हो जाएगे लेकिन शिक्स भी नहीं होगी तीसरी बर्तबा भी यही हो गया लेकिन सब्स फर्माया, चौते ही बर्तबा, फईगा कामय यौमु रादेट, जब चौता दिन आएगा, लहदा इलेहिं बकीयत अहलिल इसलाम, फिर तमाम जो मुसल्मान लख कर था, वो पूरा का पूरा उन पर एक ही बर्तबा चूट पड़ेगा, फईजल अल्लाहु दमरत लम युरा मिस्लुहा, जैसी के कभी दुन्या में देखी नहीं गई, इतनी बड़ी जंग होगी, हट्टा अन्न तायरला यमुर्रो, में जना बाते ही, यहां तक एक परिंदा जो है, चाहेगा कन्वी कत्राकर लाशों पर से मैं गुजर जाओं, कोई दंगी जमीन मिल के पुरी लाशों के उपर गिरेगा, कितनी लाशों होंगी कि परिंदा चाहेगा आपको परिंदे भी, बोगा अल्ला ताला ने हिस्से लतीफ दी हुई है, कुछ गंदे ऐसे भी है, गिंद, वो तो आते ही है मुर्दार के उपर, जैसे मुर्दार जो पर आएका गिंद, आम परिंदा जो है, वो तो गिंद खाता है इसे, और वो जो बचले की कोहिश करेंगे, लेकिन जगा नहीं होगी, थर्कते, उर्ते, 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 थर्कतर गिर परेंगे, मर्दर गिर परेंगे, और ये कि उन्हें जगा नहीं मिलेगी, जहां कि वो द आपके बेटों की जब दिंकी होगी, कानु मेयतन, तुमालों होगा, वो सौत है, वो सणका डादा के कोते शुमार होते हो, या अर्मों में तो एक बात के भी सौत बेटें को अजीब बात नहीं है, ये जो बिल लादिन सहाब हैं, इनके भाई भी चारिस पचास हैं, साथ हैं और किंग अब्दुर अजीज के बेटें जो हैं, जिनकी हुकुमत उन्ही में चली आ रही है, वो भी चारिस पचास थें, बों पका नहीं हैं, यहां पर क्या मुराद हैं, वो देखेंगे उन सो में से निन्नानुए श्रीद होगे, सिर्फ एक बचा हैं, अब आगई को बा जिस बाद के निन्नानुए खेत रहें, एक रह गया, वो उनको जनीम, बाले खनीमत की क्या कुशी हुश होगे, अब आई ये मिरास न्युक्सब, या कौन से मिरास की अप तक्सीम होगे, तो बसा इसा कर वो गया, इतनी बड़ी जंग है, जिसका के नक्षा खेचा गया, मैं यसलिए कर रहा हूँ कि आमकार पर लोग जोने जरा हदीसों से कुछ ज़्याता दिल्चस्पी नहीं रखते, तो मैं बचल लेकर आया हूँ साथ आए पुसकाने के लिए, जाहर बात है कि ये जंग यो होनीगी, अल्मलहमतुलुदुदुदुदुदुदुदुदु ज़्याँका वो दिराज का मौदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदुदु नहीं जाहर बात है, जाहर दूर नहीं, उसकी बज़े क्या है, भुझ मैं अभी आपको बताता हूँ, लेकि ये कि इस जंग का दूसरा दोर फ्र फिर वो होगा, अगर हिस्सा लिया तो कमाम मुल्मान जो है मैंदान में आ जाएगी फिर हमारी क्वरिशन तूट जाएगी अरब यहादा उन्हें शामिली किया सारी जग लड़ी है वेस्टरन जुच्छने भी थी खूहते हैं उन्हें जग लड़ी है जग लड़ने की नौबत तो आई नही और उनके एक राडर वाडर सारे जाम कर दी, सारी उनके तो यह हत्यारी भी कब्बे होकर रहे गए थे राग थे, बाराग, लेकिन अब भी ऐसा ही होगा, इसराइल से यह क्या गए तुम बैठे रहो, तुम मत बोलो, हम तुमारी जंग लड़ रहें, लेकिन जब यह कि यूम पर तुम बैठे पर तुम बैठे मसीह को नाति करते, अलमसीह, अबन मर्यम, जो कि असल मसीह है, वो इसे पक्री करेंगे, और उसके बाद मसल्मानों के हाथों, यहूदियों का गतल आम होगा, एक एक यहूदी चुन चुन कर पक्री कर दिया जाएगा, इसकी हदीस में मसलिम सजीद की रिवायत से, घजरत अबु उररा से है रजी लौह टाला, हमाई अबी उररा काल, काल काल रसुल्लह स्लेख स्ल्ल्मा ला तकूम साहत रुहता यका तल मसलिमोन यहूदा, हजडते अबु उररा रवायत करते हैं, कि आ हगूदी तक आम नहीं होगी जब तक म मुसल्मान यहूदियों से जंग नहीं करेंगे यहां तक कि अगर कोई यहूदी किसी पत्थर की चेटान के पीछे चुपेगा तो वो पत्थर चेटान और वो दर्ख जो है पुकाल कर तहेगा या मुसल्मान या अब लाओ यहूदियूं खल्सी आओ ये मेरे पीसे चुपा हुआ एक यहूदी जो है फताल आओ फक्तुल हो उसे गतल कर दो सिवाए एक दिर्ख खरकब किया ऐसा होगा जो यहूदियों को पना जेगा वो यहूदियों का साथी है और आज मुझे बताया गया है कि सबसे ज़्यदा प्लांकेशन जो है इसराइल में वो घरकब कीची गई है अब मुझे नहीं बालुग दर्स की किसा है किस दौईयत का है लेकि सबसे बड़ी प्लांकेशन घरकब कीची बेगा यह नहीं बरहदा आएगा अधरत मस्यर एससलाम के नुदूर के बाद और उसके बाद तिर्फ पूरी दुनिया के बड़ी चुकि हदरत मस्यर जब आएंगे इसायत को खत्म कर देंगे इसायत की अबादत सारा ख़ड़ा हुआ है सलीब के उपर वो कहें सलीब पर मैं चड़ाई नहीं किस चक्र में पड़े हुए हो यक सुरु सलीब वो सलीब तोड़ देंगे शरीयत मुस्यर सुर हराम का इन्होंने अपने लिए हलाल कर लिया वो यस्दूल खिंजीब खिंजीब को खत्य कर देंगे यानि उसका खाना मम्नू कर देंगे और उसके बाद जो है उनका मज़व इसाईयत जो है एससच खत्म हो जाएगा और तमाम इसाई दुनिया मुस्लमानों में शामिल होकर और फिर ये कुवट बनेगी जो पूरी दुनिया के उपर इसलाम को गालिब करेगी आखरी मरहले में याजूज माजूज का एक हमला होगा और आम को अपर समझे जाता है कि मुरूस और चीन होगे उस वक्त तक गालिबन इस ये जो मलहमत और उसमा है इसमें ये अलदा खड़े रहेंगे साथ नहीं आएगे लेकिन उसके बार जब आखरी मरहला हो जाएगा और जब बुरे नदर आएगा अब तो इसलाम जो है उसका मौल बाला हो गया पुरी दुनिया में तो जाहिर बात है कि ये लोग तो मुरह दीन में से है ये वो काबला करने के लिए आएगे पुरी दुनिया में अल्ला के दीन का गल्बा हो जाएगा जहां से कि मैंने बाता शुरू की थी यार वैसे काफी खौफनाक सा है ये वाला वयान और काफी वर्ड वोर तो लड़ाई जगडे के बारे में है तो काफी मतलब लड़ाई वड़ाई का काफी रोल है इसके अंदर और जो टोपिक भी है प्रेडिक्शन अबाउट लास्ट वर्ड वोर मुसलिम्स और यहुदियों के बीच जादा कुछ कुछ करके कुछ पंगा था इसके अंदर वीडियों में जैसे की दिखाया गया है एंड आइड नो यार मतलब कतले आम और बहुत सी चीजे इसके अंदर ऐसी थी जो आज के टाइम में हमें ठीक नहीं लगती आज के टाइम में वोयलेंस इस नौट ऑप्शन किसी भी तरीके से कोई ऑप्शन तो ही नहीं बहले ही दुनिया में कुछ भी होता है बट हम देखते हैं जैसे कि अभी रश्या और युक्रेयन में वोर हो रही है तो यह तो बिलकुल ही गलत है रश्या के खिलाफ काफी हद तक लोग बोल रहे हैं क्योंकि युक्रेयन एक छोटा देश है आप उस पर अटेक हो रहा है तो रश्या बहुत बड़ा पावरफुल देश है तो वो चीज़े काफी मैटर करती है और इंसानियात सबसे ज़्यादा बड़ी होती है यहाँ पर युक्रेयन या फिर रश्यांस या फिर मुसलिम्स या फिर हिंदूस यह अलग-अलग चीज़े नहीं है इंसानियात एक ही होती है तो वो चीज़े आती है तो वो भी महाँ पर मैटर कर रही है चलो ठीक है बट यह वाली वीडियो भी जिस तरीके से बनाई गई है जो होग I don't know but चलो ठीक है हमें समझ में आई वीडियो और वोर को लेके काफी अत्ता कि इसके अंदर बताए गया है आप लोग बताई आपको कैसी समझ में है हमने प्रेडिक्शन कर दिया आप लोग कहते रहते हैं प्रेडिक्शन करते रहे हैं तो और भी बहुत सारे प्रेडिक्शन रहे हैं तो हम वो भी क्लिया करेंगे तो धीरे धीरे सारे आजाएंगे फिलाल वीडियो को यहीं तक रखते हैं आपकी मिलते हैं आपसे इस तरह कि नेक्स वीडियो में तर दे लिए टाटा बाबाई एंड चेक के